हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे aspirin दवा के बारे में। जो ये दवा है ये नेसेट्स ग्रुप से बिलोंग करती है और नेसेट्स ग्रुप से बिलोंग करती है तो इसके पास तीन प्रॉपर्टी होती हैं। पहली प्रॉपर्टी है एनाल्जेसिक, यानी कि दर्द निवारक, दर्द को ठीक करेगी ये, ठीक है। दूसरी है एंटीपायरेटिक प्रॉपर्टी, यानी कि बुखार को कम करेगी। तीसरी एंटी इन्फ्लामेटरी, यानी बॉडी के अंदर कहीं भी सूजन है, इन्फ्लामेशन है तो उसको ठीक करने का ये काम करेगी। तीनों प्रॉपर्टी के साथ साथ इसके पास एक और प्रॉपर्टी होती है जो होती है एंटी प्लेटलेट प्रॉपर्टी, ठीक है। उसकी बात मैं आगे करने वाला हूँ। तो सबसे पहले इसके यूज़ समझते हैं। aspirin का जो यूज़ है वो कहाँ कहाँ किया जाता है, ध्यान से समझिएगा, बिल्कुल ध्यान से मन लगा के देखिएगा। अगर हम aspirin को एज एनाल्जेसिक यूज़ करते हैं, मान लिया कोई भी व्यक्ति है, उसकी बॉडी में कहीं भी पेन है, तो उसको अगर हम एनाल्जेसिक दे रहे हैं तो कहाँ कहाँ दे सकते हैं, मतलब किस किस सिचुएशन में दे सकते हैं। देखिए, अगर उस व्यक्ति को हेडेक है, सिर के अंदर दर्द है तो दे सकते हैं, या फिर माइल्ड माइग्रेन की समस्या है, ठीक है, तो दे सकते हैं। बैक एक, पीठ के अंदर दर्द है तो भी दिया जा सकता है। टूथ एक, दांत के अंदर दर्द है तो भी aspirin दिया जा सकता है। जॉइंट पेन, जोड़ों के अंदर दर्द है तो भी aspirin दे सकते हैं। पुल्ड मसल्स यानी कि मांसपेशियों के अंदर अगर खिंचाव है तो भी दे सकते हैं। डिसमेनोरिया, अगर किसी लड़की के अंदर या फीमेल के अंदर मेंस्ट्रुअल क्रैम्प हो गए हैं, ठीक है, पीरियड्स के दौरान क्या होता है, क्रैम्प होते हैं, ठीक है, क्रैम्प आते हैं, ऐठन होती है पेट के अंदर, तो उस कंडीशन के अंदर भी aspirin दिया जा सकता है, ठीक है। तो मेंस्ट्रुअल क्रैम्प के दौरान क्या होता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो उस पेन को ठीक करने के लिए aspirin का यूज किया जा सकता है, ठीक है। तो अगर एनाल्जेसिक की तरह यूज़ करना है aspirin को तो इन इन सिचुएशंस के अंदर हम दे सकते हैं। ओके, अब इसकी डोज की बात करते हैं। अगर इसको एनाल्जेसिक की तरह यूज करना है, इन सिचुएशंस के अंदर यूज करना है, तो कितना डोज होना चाहिए aspirin का। aspirin का जो डोज है वो होना चाहिए 0.3 से 0.6 ग्राम, लेकिन इसको हम एमजी के अंदर अगर बात करें तो 300 से 600 mg dose होना चाहिए, ठीक है। और ये हम दिन में दो बार ले सकते हैं, एक तो सुबह और एक शाम को, ठीक है। aspirin का जो डोज है वो दिन में दो बार ले सकते हैं, 300 mg से 600 mg तक, लेकिन मैक्सिमम डोज जो होता है वो 1000 mg होता है, यानी कि पूरे दिन में जितना भी डोज हमने लिया है उन सबको कंबाइन करके देखो, कहीं वो छह सौ, हज़ार एम जी से ज़्यादा तो नहीं जा रहा है। जैसे ये नहीं करना है कि 600 mg सुबह लिया और 600 mg शाम को, तो टोटल कितना aspirin हो गया एक दिन में, वो हो गया एक दिन में 1200 mg। तो यहाँ पे फिर ये आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। हज़ार एम जी से ज़्यादा पूरे दिन में aspirin नहीं लिया जाता है, ठीक है। तो 300 mg से 600 mg तक इसकी डोज होती है, सुबह और शाम ले सकते हैं, 8 से 10 घंटे के इंटरवल पे इसको लिया जा सकता है, ठीक है। तो दिन में केवल दो बार ही लेना है मैक्सिमम।
ओके, तो ये तो हो गई aspirin. ओके, ये नेक्स्ट जो बात करते हैं वो है एंटीपायरेटिक। अगर aspirin को एज एंटीपायरेटिक यूज़ किया जाए, मान लिया अगर किसी व्यक्ति को बुखार आया है, उसको aspirin दे सकते हैं, उसका बुखार उतारने के लिए उसको aspirin दिया जा सकता है। अगर डोज की बात करूँ तो कितना डोज देना है बुखार के अंदर, तो बुखार के अंदर सेम डोज रहेगा जो हमारा एनाल्जेसिक के लिए था, यानी कि 300 सौ एम जी से 600 एम जी तक दे सकते हैं। ठीक है, ये हो गई दो बातें। एक बात और मैं आपको बता देता हूँ, जो ये aspirin होता है ना, ये बच्चों के अंदर यूज़ नहीं किया जा सकता है। ठीक है, 12 साल से ऊपर जिसकी भी उम्र है उसके अंदर यूज़ किया जाता है डॉक्टर्स के द्वारा, 12 साल से नीचे कोई भी है उस उसमें यूज़ नहीं किया जाता है। ठीक है, तो बच्चों में नहीं किया जाता है aspirin का यूज। ओके, अब देखिए एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ। मैंने बताया कि जो aspirin का यूज है वो एक दर्द निवारक के रूप में किया जा सकता है और बुखार को उतारने के लिए यूज किया जा सकता है। अब बात यह आती है कि aspirin ही क्यों, पैरासीटामोल से भी तो काम चल सकता है। ये बात बिल्कुल सही है। अगर मैं पैरासीटामोल और aspirin दोनों की बात करूं तो क्या है, पैरासीटामोल हमको चूज़ करनी है, aspirin चूज़ नहीं करनी है। पैरासीटामोल जो है वो सेफ़ दवा होती है as compare as comparison to aspirin. ठीक है, अगर आपके पास दोनों ही दवा हैं तो अगर आपकी बॉडी में कहीं भी पेन है या फिर बुखार आया है तो आपको पैरासीटामोल चूज़ करना है, पैरासीटामोल ही लेना है। ठीक है, aspirin को वहाँ पे आपको अवॉइड करना है क्योंकि एस जो पैरासीटामोल है वो सेफ़ दवा होती है। ठीक है, aspirin इतना सेफ़ नहीं होती है। तो अगर दोनों के कंपैरिजन की बात मैं कर रहा हूँ। ओके, लेकिन बात अब ये आती है कि अगर aspirin हमको एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक में नहीं लेनी है, देखिए वैसे ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास चॉइस है कि पैरासीटामोल भी ले सकते हो और पैरासीटामोल क्या सेफ़ है, तो आप सेफ़ ही ड्रग लोगे, वही ड्रग लोगे ना जो सेफ़ हो और अच्छा काम करे आपकी बॉडी में, कोई साइड इफ़ेक्ट ना दे ज़्यादा, वही ड्रग लोगे ना। तो यही तो मकसद है हमारा दवाइयों के बारे में जानकारी लेना कि हमको पता होना चाहिए कि कौन सी ड्रग सेफ़ है या नहीं है, तो वहाँ पे आप पैरासीटामोल का यूज़ करोगे। ठीक है, अब बात ये आती है कि aspirin ले कब का यूज़ किया जाता है डॉक्टर के द्वारा, तो मैं आपको बताता हूँ। इसका यूज यहाँ किया जाता है स्ट्रोक और एंजाइना के ट्रीटमेंट और प्रिवेंशन के लिए किया जाता है, यानी कि स्ट्रोक के अंदर यूज़ करेंगे, एंजाइना यानी कि चेस्ट पेन में यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट इसका यूज है एक्यूट रूमेटिक फीवर, यहाँ भी ओस्टियोआर्थराइटिस, यहाँ भी इसका यूज़ किया जाता है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस, यहाँ भी इसका यूज़ किया जाता है। लेकिन यहाँ पे इसका यूज क्या है, ए, कुछ केसेस के अंदर ये देखा गया है कि aspirin फ़ायदेमंद साबित हुई है, लेकिन कुछ केसेस में ये देखा गया है कि जो aspirin है वो रूमेटॉइड आर्थराइटिस में काम नहीं करती है, इसलिए कुछ केसेस में करती है, कुछ में नहीं करती है। इसलिए aspirin का यूज़ अब रूमेटॉइड आर्थराइटिस में नहीं किया जाता है। aspirin के अलावा जो अदर NSAIDs ग्रुप की दवा है उसका यूज़ यहाँ पे किया जाता है। ठीक है, तो जितनी भी बात मैंने आपको बताई है ये आपको नोट डाउन करके रखनी है और याद रखनी है। एक बार दोबारा से मैं रिपीट कर देता हूँ, ठीक है, बिल्कुल एक एक लाइन में।
देखिए, aspirin का जो यूज़ है वो दर्द को कम करने के लिए यूज़ किया जाता है और बुखार को ठीक करने के लिए किया जाता है। डोज ये रही, लेकिन बुखार या फिर दर्द है तो aspirin की बजाय आपको पैरासीटामोल लेनी है। अगर पैरासीटामोल नहीं है और केवल aspirin है, वहाँ पे आप एक या दो खुराक aspirin की ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट जो पॉइंट था वो था बच्चों के अंदर aspirin का यूज़ नहीं किया जाता। उससे नेक्स्ट पॉइंट था aspirin का यूज़ फिर कहाँ किया जाता है, स्ट्रोक और एंजाइना को ट्रीट और प्रिवेंट करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, मोस्टली हार्ट प्रॉब्लम्स के अंदर इसका यूज़ किया जाता है। तो ये कुछ बातें थी जो आपको याद रखनी है। नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ क्या चीज़ है, वो है प्रिकॉशंस एंड कॉन्ट्रा इंडिकेशन, यानी कि aspirin को लेने के अंदर क्या सावधानियाँ हमको बरतनी चाहिए और कब नहीं लेनी चाहिए। देखिए, अगर कोई व्यक्ति aspirin दवा से एलर्जिक है या फिर नेसेड्स ग्रुप की दवा से एलर्जिक है तो उसको aspirin नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। अगर किसी पेशेंट को पेप्टिक अल्सर है, पेट के अंदर छाले हैं, तो वहाँ भी aspirin नहीं दी जाती है, बच्चों के अंदर भी नहीं दी जाती है। चिकन पॉक्स या इन्फ्लुएंजा, अगर ऐसा कुछ है दोनों में से, तो वहाँ भी उसको नहीं दी जाती है। अगर किसी व्यक्ति को लीवर डिजीज़ है, ठीक है, या फिर किसी को किडनी से रिलेटेड कोई बीमारी है, तो वहाँ भी उस पेशेंट को aspirin नहीं दी जाती है। नेक्स्ट है, डायबिटीज़ वाले पेशेंट को भी नहीं दी जाती है। प्रेगनेंसी के अंदर भी इसका यूज़ नहीं किया जाता है। ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स के अंदर भी इसका यूज़ नहीं किया जाता है। और जो गाउट की बीमारी होती है वहाँ भी aspirin का यूज़ नहीं किया जाता है। अब देखिए, मैंने आपको बोला कि प्रेगनेंसी के अंदर जो aspirin दवा है उसका यूज़ नहीं किया जाता है, ये बात सही है, लेकिन ये बात भी सही है कि प्रेगनेंसी में डॉक्टर इसका यूज़ करते हैं। तो क्यों यूज़ करते हैं? देखिए, कुछ ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ पे aspirin का यूज़ करना पड़ता है प्रेगनेंसी के दौरान, ठीक है। वो प्रेग्नेंट जो लेडी होती है उसकी कंडीशन को देखकर, ठीक है, ही यूज़ किया जाता है। तो अगर नेसेसरी होता है तो aspirin का यूज़ किया जा सकता है प्रेगनेंसी में, ऐसा नहीं है, लेकिन आपको याद रखना है कि प्रेगनेंसी में इसका यूज़ नहीं किया जाता है। अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है, अगर उसको कि डॉक्टर ने aspirin दी है तो वहाँ पे कुछ ऐसी प्रॉब्लम होगी जो क्रिटिकल होगी प्रेग्नेंट लेडी के अंदर, इसलिए डॉक्टर ने वो aspirin दी है, ठीक है। तो दोनों ही बात आपको याद रखनी है। प्रेगनेंसी के अंदर दी नहीं जाती है वैसे तो, बट कोई क्रिटिकल सिचुएशन होती है प्रेग्नेंट लेडी के अंदर तो डॉक्टर के द्वारा दी जा सकती है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपका क्लियर होना चाहिए, ओके। तो ये कुछ प्रिकॉशंस और कॉन्ट्राइंडिकेशन थी। एक और बात मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, जो aspirin दवा होती है उसके पास एंटी प्लेटलेट प्रॉपर्टी होती है।
एंटी प्लेटल प्लेटलेट प्रॉपर्टी में क्या होता है, जो हमारा ब्लड होता है उसके अंदर प्लेटलेट्स होती हैं जो क्लोटिंग का काम करती है। अब जो ये aspirin है ये क्लोटिंग करने नहीं देती है, आपस में क्या है, थक्का नहीं बनता है प्लेटलेट का। ओके, अब डेंगू के अंदर क्या होता है, जब किसी को डेंगू होता है, आप सबको पता होगा कि डेंगू के अंदर जो प्लेटलेट की संख्या है वो घट जाती है। तो इसलिए aspirin का जो यूज़ है वो डेंगू के अंदर नहीं करना चाहिए, क्योंकि aspirin लेने से जो प्लेटलेट की संख्या है वो घट जाएगी, क्योंकि aspirin जो दवा है वो एंटी प्लेटलेट एक्शन शो करती है। ठीक है, एंटी प्लेटलेट का मतलब प्लेटलेट के अगेंस्ट, उनके विरुद्ध काम करती है। ठीक है, aspirin देखिए, अगर कोई नॉर्मल व्यक्ति है, अगर उसने aspirin ली है तो क्या होगा, उसके ब्लड के अंदर जो प्लेटलेट की संख्या वो घट जाएगी। ठीक है, अगर कोई नॉर्मल इंसान है, अगर किसी को कुछ नहीं हुआ है, अगर थोड़ी सी प्लेटलेट की संख्या घट गई तो तो कोई दिक्कत नहीं है। अब दूसरी तरफ एक डेंगू का पेशेंट है जिसको डेंगू हुआ है, उसकी ऑलरेडी जो प्लेटलेट है वो घट चुकी हैं। अगर कोई, अगर आप उसको डेंगू वाले पेशेंट को aspirin देते हो तो क्या उसको और ज़्यादा दिक्कत होगी, उसकी प्लेटलेट पहले से ही डाउन है, अगर आप aspirin दे दोगे ऊपर से तो और डाउन चली जाएंगी, तो बहुत ही ज़्यादा सिचुएशन ख़राब हो जाएगी डेंगू वाले पेशेंट की। इसलिए डेंगू के अंदर प्लेटलेट जो ये aspirin है ये नहीं दी जाती है, क्योंकि जो aspirin है वो एक एंटी प्लेटलेट ड्रग होती है। ओके, तो ये बात भी क्लियर हो गई। नेक्स्ट बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट की कि क्या-क्या इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं aspirin दवा के। तो साइड इफ़ेक्ट होते हैं एपिगैस्ट्रिक डिस्ट्रेस, ठीक है, यानी कि जो अपर एब्डोमेन रीजन होता है वहाँ पे अनकंफर्टेबल रखता है, नोजिया वो उल्टी आ सकती है, वोमिटिंग जी मिचला सकता है, डिजीनेस चक्कर आ सकते हैं, रैशेज हो सकते हैं, जीआई ब्लीडिंग यानी कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग हो सकती है। तो ये सारे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं aspirin दवा से। ज़रूरी नहीं है कि आपको हो, सबको हो, किसी को होते हैं किसी को नहीं होते हैं। ठीक है, तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट थे जो मैंने आपको बताए हैं। अब देखिए एक और चीज़ मैं बताता हूँ, जो aspirin दवा होती है ना, एनाल्जेसिक के अंदर मैंने डोज बताई, लेकिन जो एंटीपायरेटिक है उसके अंदर भी मैंने डोज बताई, सेम डोज होती है, इतनी ही डोज होती है, लेकिन इसके अंदर स्ट्रोक और एंजाइना के अंदर इसकी डोज अलग है। इसके अंदर पिछहत्तर एम जी से सौ एम जी या फिर पिछहत्तर एम जी से डेढ़ सौ एम जी के बीच में इसकी डोज डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। ठीक है, इसलिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा Ecosprin 75 के नाम से आती है, जो कि 75 एम जी है। ठीक है, तो अगर 75 एम जी है तो 75 एम जी से 150 एम जी ये जो डोज है ये होती है एंजाइना और स्ट्रोक के अंदर, या फिर अगर एनाल्जेसिक और एंटीबायोटिक की बात करूँ तो उसकी डोज ये होती है, ठीक है। तो ये जो डोज है ये भी हर सिचुएशन के अंदर अलग-अलग होती है, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। ओके, तो ये थी आज की हमारी वीडियो जिसके अंदर हमने सारी बातें डिस्कस कर ली हैं। तो आई होप आपको ये समझ में आई होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आज की वीडियो में बस इतना ही।